वेलकम टे न्यू लेसन कल के लेसन में हमने समझा था अबाउट एप इंस्टॉल कैमपेंज आज के लेसन में हम एप इंस्टॉल कैमपेंज बनाना सीखेंगे अगें जैसे मैंने आपको कल बताया था बहुत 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 ही जादा आसान है एप इंस्टॉल कैमपेंज बना just click this then आपके पास option आएगा new campaign right new campaign then click new campaign then जैसे आप new campaign click करोगे आपके पास ये screen आजाती है हमें लेना है create a campaign without a goal then हमें लेना है app ठीक है ये जो app campaign है ये across the google properties YouTube Google Play display search हर जगह नज़र आता है select app then आपको select करना है कि platform किस platform पे आपका app है say हमारा android पे है हमने लिए android then आपको अपना app यहां पे ढूणना है say हमारा app है flip card right तो मैंने simple search किया यहां पे flip card flip card आ गया then continue अब आपको यहां पे campaign का नाम लिखना है ठीक है then आपको choose करना है location जैसा आपने आज तक देखा है कहां पे आप add दिखाना चाहते हो say मैं डेली में दिखाना चाहता हूँ यह मैंने लिए डेली ठीक है यह target यही रखना है then location अगर आप सबको दिखाना चाहते हो then you can make it all languages then आपको simple डालना है budget तो say मेरा budget है 1100 रुप then bidding अब bidding में आपसे Google पूछ रहे कि आप क्या चाहते हो ज्यादा से ज्यादा आप इंस्टॉल चाहते हो या in app action चाहते हो आप चाहते हो कि आपके app के अंदर जाके लोग को एक्शन करें तो उसके लिए मैंने कल आपको बताया था कि आपको conversion tracking setup करना पड़ेगा उसके लिए आपको अपने developer के एक बार help लेनी पड़ेगी ताकि वो codes जो है वो जाके अपने जहां भी आपका android बनता है जहां पे उसका setup होगा माँ पे install कर सकते हैं तो हम अभी in app actions नहीं ले सकते हैं हमें लेना पड़ेगा install volume अगर आप एक बार जब setup कर लोगे देन आप in app actions ले सकते हो अभी हम लेते हैं install volume then again same चीज़ पूछ रहा है आप किसे दिखाना चाहते हो all users या users likely to perform in action हाना तो हम all users लेते हैं users likely to perform हम नहीं लेते हैं क्योंकि again हमें conversion tracking यहां से setup करने पड़ेगी अगें आपको अपने developer की help चाहिए आप देन पूछ रहा है Google आपसे कि per install आप कितने रुपए देना चाहते हो तो से मैं लिखता हूँ 50 रुपए कि भया एक install के मैं 50 रुपए दूगा देन start and end date आप start और end date डाल दोगी अगर कोई end date आप रखना चाहते हो तो वो डाल सकते हो नहीं तो आप अभी से start कर सकते हो then आप करोगे simple save and continue then आप से Google पूछ रहे एड ग्रुप का नाम right तो मैं लिख देता हूँ test ad group one then आपको यहाँ पर लिखना है अपना ad का headline right तो से मैं यहाँ पर डालता हूँ best online shopping app ठीक है और यहाँ लिखता हूँ click to download shopping app ठीक है और देन आपको यहाँ पर थोड़ा और detail में और description देना है right तो मैं डालता हूँ love shopping online download clip cart India's best online shopping app ठीक है और description डालना चाहते हो तो यहाँ से और description डाल सकते है then यहाँ से कुछ आप images डाल दो हाना तो click करो images और यहाँ से आप upload कर सकते हो right या फिर जो यहाँ से recently आपने use कि होंगी वो दिखेंगी आप उनको भी use कर सकते हो तो मैं recently वालों को और upload कर सकते हो right जितने images हैं आप 20 तक upload कर सकते हो ठीक है similarly आप यहाँ पे videos भी ले सकते हो right आप यहाँ पे videos ले सकते हो तो मैं simple अगर यहाँ पे flip cart search करूँ तो flip cart की सारी videos आ जाएंगी मैं यहाँ से वो video select कर लूँगा right flip cart ka official channel नहीं आ रहा flip cart official दो यह ले लेते हैं और आज यह ले लेते हैं और यह यह ले लेते हैं फिक है चार वीडो ले ले लेते हैं और इने कर देते हैं sob ठीक है और देखो आप यहां देखोगे तो हर प्लैटफॉर्म के लिए Google अपने आप यहां पे एड बना रहा है सर्च के लिए बना दिया यह यह यूट्यूब के लिए बना दिया इंस्टॉल वाला ओप्शन आ गया है आपे यहां पे उसने Google Play के लिए बना दिया तो हर प्लैटफॉर्म के लिए उसने अपने आप एड बना दी आपको कोई कीवर्ड वागरा कुछ लिखने की जुरूद नहीं है वो सारी डिटेल्स आपके प्ले स्टोर की लिस्टिंग से आपकी एप के डिस्क्रिप्शन से वहां से फैच कर लेगा आपको कुछ करने की जरूद नहीं है और सिंपल अगर आपके पास HTML5 बैनर से तो आप वह भी अपलोड कर सकते हो और देखो आप हर प्लैटफॉर्म के राइट और नेचे आते हैं सेव एंड कॉंटिन्यू कर देता हूं और सिंपल कॉंटिन्यू टू कैमपेंग ठीक है अब देखो इससे आसान कोई कैमपेंग हो नहीं सकता राइट अगेन एक जिस ध्यान देने की जूरत है अगर आप एप इंस्टॉल कैमपेंग रन कर रहे फाइदा नहीं होगा लिटरली जीरो फाइदा है एप इंस्टॉल कैमपेंग रन करने के करने का अगर आपका बजट बहुत कम है ठीक है तो आपने देखा इतना आसान है एप इंस्टॉल कैमपेंग बनाना है ठीक है जी तो मच वाचिंग डिस लेस